प्राइश्कूल का हेड माटर जो है वह असुतोष कुमार राय है वो भूमियार है मैं तो एससी चमारकास से बिलॉग करती हूं सर पता कर लिया कि महिला अकेले है पती से अलग रहती है तो इस बात का नजाज फाइदा उठाते हुए मेरा यह उस्टोष करने का कोशिश किया सोचिए कि हाई कोट काडर है फिर भी हेड माटर कितना दबांग है कि मेरा बेतन भूगता नहीं कर रहा है सर पहले तो हमको उनका पसनल जो पिये था वहीं मेरे साथ तसलील हरकत किया है इसके बाद यहां से विधायक मंतरी के साथ आपको एक दो दिन होटल में रहोना पड़ेगा इसके बाजूद बरांडे का मेरे पास वीडियो है सर आप देख लिजे कि किस तरह से हम कोई से खीच रहा है करी कि ना मेरा पिये है ना मेरा आवास का घटना है जाओ भागो यह है तुम जैसी दलित महिलाओ का काम होता है अरोप लगा कर पैसा की लिए suspicious कात दर्ज होगा सर वह kings का ममला है फैयर की होगा क्यों एक सोन होगा हमें एक दलित महिला है इसली हमां को सजा मिल रहे ज़िए दस मार मेल पड़ी बेजी कि सर मुझे नहीं दिला यह नहीं तो आत टॉप में मेरा नाम विशाल है हम अभी एक राजत कारान में मौझूद आपको बताते हैं हमारे साथ एक दलीत महिला खड़ी है और वह एक सिक्षका भी है उन्होंने बिहार की डेप्टिसीम रेनु दिवी के जो गार्डन पे कारोप लगा है क्या कुछ आरोप है हम महिला से ही पुष्ठे हैं सबसेपर पहले तो अपना नाम बताइए और क्या है पूरा माम इलगे बताइए तर अन्हों मेरा नाम को मारी वो भूमिहार है मैं तो एससी चमारकाश से बिलोंग करती हूं सर और मेरा जो है कुछ मेरा फैमिली बैग्राउंड पता कर लिया कि महिला अकेले है पती से अलग रहती है तो इस बात का नजाज फैदा उठाते हुए मेरा यहां सोशड करने का कोशिश किया और मेरा जो है मैं नॉम्बर 17 से लेकर अब तक 4 साल से मेरा बेतन बादित कर दिया है और बिना वजह मेरा बेतन बादित कर दिया है मैं जिला से ठक गई सर तो पटना हाई कोट में CWJC की जहां का ओडर है कि बिदिन 45 दे से केंडरी एजुकेशन डिरेक्टर डिस्पोज दिस मैटनें टेक एप्रप्रियेट एक्षन और डिरेक्टर साहब को अडर है सर 45 दिन के जगापनों ने 2 साल लगा दिया और इसके बाजूद ट्रेडमाइंट कमिटी का गठन किये हैं जिसमें हेड माटर और कैमूर जीला का डियो दोसी पाय गया है इसके बाजूद मेरा बेतन बुकतान का सकते हैं तो इसी मामले मैं गई थी डिटीयसी सीम के पास सर कि महिला है एक महिला का मीटर है तो हो सकता है मेरे में मैटर को समझेंगी मेरा वेतन का भुकतान करें और बैठिया ईसके बात हुआ सरब से पहले तो हमको उनका पनल जो पी ए था वहیں मेरे साथ असलील हरकत किया है सर जब हम गए तो वहां हमको गेस्ट रूम में बैठाया इसके बाद सर बोला कि हमको डेड़ लाक रूपिया दीजिए डेड़ लाक रूपिया दीजिए इसके बाद आपका मुखे मंतरी को सियम के पास नितिश कुमार के आप फोन करेंगी तो आपका काम बेतन भुगतान हो जाएगा वहीं से डिरेक्ट सियम फोन करेंगे तो इसके बाद यहां से विधायक मंतरी के साथ आपको एक दो दिन होटल में रहना पड़ेगा फलांडे का इसके बाद लगा असली हरकत करने जब उठकर में गेश्ट रूम से बाहर जाने लगी सर गुंडी बन कर दिया सर इसके बाजूद बरांडे का मेरे पास विडियो है सर आप देख लिजे कि कि किस तरह से हम कोई से खीच रहा है सर यह देखिए वीडियो है उसका बाग पहले काम करें हटी ना बाग छोड़िये पहले ना ना पहले काम करें तो को दो हमाने को चलिये तो मने नहीं लोग रह एक चूमा देंगे तो नहीं कम कर एगा को तो काम करें तो कि ऊत्वीर के माद्हम से दिखाएंगे कि देखिए माहिला को क्या क्या प्रीजा हुआ है कि उसको जरा से विलास सरम है आपको नंबर कैसे मिला उसको सब्सक्राइबडर और एतना अब रेदान पर कि नंबर लिया है देख लिजे सर ये उसका वीडियो ये सब कितना गंदा गंदा भेजा है सर तो फिर उसके बाद क्या कुछ हुआ आपने डिप्टी सियम से अधा घंटा बाद जब मैं मिली तो मैं सबसे पहले मेरी काम प्राथ मिक्ता नहीं थी सर क्योंकि मेरा जो है ऐसा नहीं कि मेरा सब्सक्राइब किस तरह का घ्रिडित किया जाता है कर तो गरी कि ना मेरा अवास का घटना जाओ भागो यहां से तुम जैसी दलित महिलाओ का काम होता है अरोप लगाकर पैसा के लिए शर बताइए हम एक सीच्छा का नाम क्या है नाम बता सकते हैं नाम क्या है कुमार वो डिप्रिसीम का मामला आप फायार की होगा? क्यों एक्षन होगा? हम एक दलित महिला है, इसलिए हमको दलित का सजा मिल रहा है। उनका भई खुद कहा जा रहा है हमसे कि उनका भई हिष्टी सुटर है कृमनल है लख 1952 है अपको गोली मरवा देगा आपको आपका नोकरी से बर खास अपना नोकरी बचाईए तो और पो अपना देना चाहिए क्या मुख्य मंत्री कहते हैं बेटी बचाओ सरम नहीं आती है कि मैं मुख्य मंत्री के सर जनता दरबार में गई हूं दस बार मेल पे चिठी भेजी कि सर मुझे ने आय दिला ये नहीं तो आत्मा हत्या कर लेंगे विधान सभा के गेट पर कोई फरक नहीं है मुख्य मंत्री के जनता दरबार में भी गई थी हैं गई है सर उनसे भी बोले तो बस वहीं संतावना है ठीक हम ते यहां तक बोले सर कि हम जो है अभिधान सभा के गेट के सामने आकर आत्मादा कर लेंगे मुझे नया दिला ये मैं चार साल से मुख्यमारी के कागार पर मैं कोई फरक नहीं पड़ता है ये गुंगी बारी ये अंधी सरकार है इसको कोई सब बिहार में इतना भरस्टा चार है मायक जीता जाता हूँ दारान हूँ सर खुद आप देखिए कि हाई कोट आप डिरेक्टर का ओडर रहने के बाजूद मेरा बेतन भुकता नहीं किया कितरा दबंग है सर आप बताइए आपके परिवार में कौन-कौन है सर हम पती से अपना अलग रहते हैं ये मेरा नीजी मामला है सौरी मैं इस पर कुछ नहीं काना चाती हूँ मेरा समंदित मामला है आप मुझसे जो सवाल पुछना है इस इस माई पॉस्टनल मैटर और मेरा प्रोफेस्टनल मैटर है ये इसको आप लोग कंपेर मत करें ये बताइए कि आपने दर्ज की है सिकाय दर्ज नहीं हुआ है मुख्यमंत्री कहते हैं कि महिला का सम्मान होता ह है हमारे सरकार में सुशासें के सरकार है सर आज मैं आज से नहीं मैं पुलिस विभाग से लेकर और सिच्छा विभाग का इस से बड़ा क्या जीता जाकता उदार होगा सर कि जिस महिला के पास हाई कोटर सेकेंडी एजूकेशन का डरेक्टर का ओडर है SCI योग है कि इस तरह का घटना गम होना पहुती निंदनी और गम्भीर है इसके बावजूद मेरा बेतन का भुकतान नहीं हो रहा है सर यह हमारे बिहार सरकार कर क्या रही है सर क्या मैं एक दलित हूँ इसलिए मुझे इसकी सजा मिल रही है इसलिए मुझे बेतन का भुकतान नहीं हो रहा है और हमारा हेडमाटर एक सवन नहीं एक ठाकूर आरेसस का आदमी यह गुंड़ा है इसलिए वो हमारे उपर जुल मतले है सुचिये कि स्कूल में हमको हेडमाटर जो है सर हमको दढ़ा कर जमीन पे गिरा कर बास उठा कर पीट दे रहा है सर हम अस्पताल में भरती थे मेरा केस नहीं दर्ज होता है सर मैं जाती हूँ के स्पी के पास फिर भी मेरे फायार दर्ज नहीं हुआ सर हमारे साथ महिला थी तमाम जो बाते हैं उन्होंने बताए कि एक डिप्टी सियम को जो गार्ड है उनके साथ किस तरीके से बद सुलुकी किया और साथ-साथ उनने उनके साथ चेड़ चार किया गया है तो पूरा मामला आपने देखा लेकिन यह जो पूरा मामला है उसके बाद हम आपको और भी वीडियो बना करके दिखाएंगे कि इस पर क्या कुछ अपडेट हुआ है बने रहे हमारे साथ बहुत धन्याएं